प्रेंट्स कैसे हो मेरा नाम है संजीम जोत्रा और आज नहीं बात करेंगे आज बात करेंगे रदर फोर्ट स्केटरिंग एक्सपेरिमेंट के बारे में ठीक है जैसे मैंने पहले पढ़ा था पिछले लेक्च्छर में जिसमें पढ़ा था ने पांकर्ण परी सEEोफ था नियुट्रीलडी के बारे में आज यूंदर और विए सपेरिमेंट के बारे में ठीक है आइटर्ण के बारे में हैं पुरा पूर vibes प्योडा प्रश कमें प्वारे है प्रिए तो थौंसर मौडल फेल हो गया तो फिर क्या आया रदर फॉर ने क्या किया में 1910 यहां 12 के बीच में उन्होंने एक्सपरिमेंट किया रदर फॉर्ट स्केटरिंग इसपरिमेंट उन्होंने क्या किया है अल्फा पार्टिकल्स लिए अल्फा चार्ट पार्टिकल्स लिए जो जिसका मास जो हम कह सकते हैं वी पॉजिटिव चार्ट पार्टिकल्स लिए जो हिलियम के ही हम बनते कैसे हैं वैसे हम देखें तो हिलियम के ही पॉजिटिव चार्ट पार्टिकल्स है जैसे हम देखते है कि हीलियम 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 के पास किते हैं होते हैं दो इलेक्ट्रोंज होते हैं मतलब उसके पास हम कहा सकते हैं नंबर ओफ इलेक्ट्रोंज दो है और उसका जो मासा वो कहा है 4M, AMU तो इसमें से जब 2 लेक्ट्रोंज निकल जाते है तो क्या बन जाता है प्लस 2 ठीक है तो ये क्या हमारे पास अल्फा चार्ज पार्टिकल्स जिसके चार्ज क्या है प्लस 2 ठीक है तो ये अल्फा पार्टिकल्स उन्होंने लिए क्योंकि alpha particles किया यह क्या है radioactive substances है जो अपने radiation's emit करते हैं तो क्या किया इले लेड ब्लॉक लिया उसमें उन्हें क्या किया यह radioactive substance लिया यहां पर इसमें से रेज निकली alpha rays निकली ठीक है और यह क्या थी मारी lead slit और यह क्या थी मारी gold foil यह क्या थी मारी gold foil thin sheet लिए एक metal की sheet लिए गोल की sheet लिए जिसमें से उन्होंने rays को पास करवाया एस तरी के से देखा कि most of the rays जो थी undeflected undeflected most of 99% सीधी चलेगी ठीक है यह क्या लिया था यह क्या था हमारा यह एक zinc sulfide की screen थी movable थी जहां पर जब भी को rays आती थी यहां पर वो हम कह सकते है फ्लेश होती थी चमकती थी यहां पर तो क्या किया जैसे इन्होंने यह alpha particles लिए उसमें से पास करवाई rays पास करवाई lead slit से और यह क्या थी हमारी गोल्ड फॉयल मैटल की गोल्ड फॉयल थी देखा कि जब rays पास की alpha rays पॉस्टिवली चार्ज alpha particles जब पास करवाई तो 99% सीधे चलेगे अंडिफ्लेक्टेट और फ्यू किदर चलेगे इस तरह किसे कुछ 90 very few 90 90 के एंगल पे डिफ्लेक्ट होगे और कुछ 180 डिगरी पे भी पीछे वापिस चलेगे अब यह क्या क्या इससे क्या conclusion निकल रहा था हूं रेज पास करवाई ज़ादातर सीधे चलेगे 99 पर सीधे चलेगे इससे क्या प्रूव हुआ कि सीधे चलेगे मतलब पूरे का पूरा एटम maximum 99 पर से रेज जा रही है इसका मतलब किसी खाली जगह से रेज निकल दी है तो जो Thompson ने कहा था कि पूरे का पूरा positive charge से भरा हुआ एटम है ऐसा कुछ नहीं है मतलब एटम में खाली जगह पड़ी हुए है empty space है hollow space है जिसमें से raise पास करके जा रही है ठीक है तो यह क्या थी हमारी undeflected raise यह क्या थी हमारी deflected deflected अब हमारे पास क्या-क्या जो observations आई रधरफार scattering experiment में one by one देखते हैं क्या है ठीक है यह जो हम पढ़ रहे है 99% यह कितने percent कितनी undeflected है कितनी deflected है यह भी one by one हम discuss करते हैं कि क्या-क्य observation मारी रधरफोर्ट scattering experiment में आई ठीक है चलिए देखते हैं अब हमारी पैस observation क्या आई है पहली observation क्या है कि जैसे में यहां से raise pass करवाई तो क्या निकला most of the alpha particles 99% went straight 99% जो थी वो सीधी चलिगे 99% 99% वो क्या होगी undeflected deflection नहीं हुई मुरी नहीं सीधी चलिगे undeflected being deflected 99% straight चलिगी इससे क्या पता चला कि 99% सीधी चलिगी है तो हमारा चीज़ों से positive मिले फिर वहां से पता चला कि शायद शायद कहीं न कहीं अगर वो race जा रही है तो कहीं न कहीं जासर डिफ्लेक्ट हो रहे है सेंटर में से तो वहां पर कोई नहीं को पॉजिटिव चांज होगा तभी वो साइड में डिफ्लेक्ट होगी रिपल्शिन होगी यहां से आगे मैं डियाग्राम को दुबारा समझाओंगा आपको मिटागे तो कुछ ने क्या किया सी मैक्सिमम जो थी 99% सीधी चले गई अफ्यू अल्फा पार्टिकल्स गॉट रिफ्लेक्ट हो गई इस तरह के से कुछ जो वेरी फ्यू अल्फा पार्टिकल्स कुछ पास ही नहीं कर पाई उसको पार नहीं कर पाई और डिफ्लेक्ट होगी मोर दन 90 डिग्री पे या 180 डिग्री पे ही वापिस चलेगी स्ट्राइक होके वापिस पीछे चलेगी इसका मतलब कोई हार्ड चीज मास कोई है जिससे वो टक्रा के क्योंकि यह चारज पार्टिकल्स बहु चैस रेग्ल्स होंकि कोई ही बापिस इसका मतलबुगी सेंटर में कोई चीज ऐटर में पड़िये जिससे क्यों स्ट्राइक करकर टक्रा के वापिस फेलक्टल होगी है ठीक है तो ये कुछ observation मिली कि 99 पर सीधी चलेगी a few small angles में deflect होगी इस तरह के तोट से deflect हो नहीं शुरू होगी और very few 1 in 20,000 20,000 में से 1 मान के चाहिए फिगर दिये जो वो pass ही नहीं कर पाई foil में से pass नहीं कर पाई मतला वो deflect होके वापिस चलेगी या 90 डिगरी पे वापिस आगे ठीक है अब observation ये ठीक हमारे पास है अब इसे और diagram से समझते हैं जब हम atom बना के देखते हैं और उसमें से raise pass करवा के देखते हैं ये चीज जो सेम हमने की है 99% small angles पे डिफलेक्ट होगी वापिस चलेगी इसे हम दूसरे diagram से समझने की कोशिश करेंगे अब देखिए ये देखिए हमारे पास atom है और atom में एक हमारे पास यहाँ पे नूकलीस है हम मान के चलते हैं जैसे अभी हमें बता है तो क्या किया गया था जैसे हमने कहा कि alpha particles जब हमने pass करवाई alpha particles ये पास हुए तो मैंने क्या कहा कि पहला observation क्या था कि most of the alpha particles 99% went straight without being deflected इससे पता चला कि 99% जो black lines लगाई है ये black lines ये सारे का सारी यहां से गुजर रही है इसका मतला ये सारा खाली portion है यहां से ये pass हो गई ये pass होती जा रही है 99% straight चलेगी Thompson ने क्या कहाता कि सारी जगा पे positive charge पढ़ा हुआ अच्छा अगर positive charge पढ़ा होता तो फिर क्या होता ये भी positive charge वाली है positive जाने का मतलब क्या कि जगा सारी खाली बढ़ी है Atom क्या maximum जो क्या है होलो है खाली है जिसमें से अल्फा रेज जो पॉस्टिव रेज थी वो पार चली गहीं स्ट्रेट चली गहीं 99 परसंट विदाउट बिंग डिफ्लेक्ट यह खाली जगह थी निकल गी चलो सेकंड में क्या खा एक फ्यू अल्फा पार्टिकल्स पॉस्टिव चार्ज पार्टिकल्स है इसका मतला डिफ्लेक्शन तभी होगी अगर सेंटर में यहां पे कुछ पॉस्टिव चार्ज होगा इसे पॉस्टिव चार्ज पढ़ा हुआ है तभी यहां से जैसे पॉस्टिव आया इसे पता चला यहां पर पॉस्टिव है डिफ्लेक्ट हो गया यहां पर डिफ्लेक्शन यहां पर पॉस्टिव नहीं था इसका मतलब सेंटर में कहीं ने कहीं कोई चार्ज पढ़ा हुआ है जि 20,000, could not pass through the foil, pass नहीं कर पाई, foil में से, and suffered large deflection, more than 90 और 180 डिग्री, फिर क्या हुआ, जो ब्लू कादर से मनाया है, जो रेस जैसे गई, वैसे वापस आगे, इसका बादर सेंटर में पर छोटी, छोटी कोई, महम कह से करें, मास पढ़ा हुआ है, जिसे हमें नुकलियस कहा, जिसे हमें क्या कहा, नुकलियस, जैसे नुकलियस है, पॉजिटिव चार्च पढ़ा हुआ है, जो जिसका एक मास है, है क्योंकि है क्योंकि है विग हैं वाले चार्च प्रेकल्स यह भी है है प्रेंटर्श करके वापीश होगा की यह यह दो कि ने क्वापhou कि संट में पॉजू चार्च मास परा हुए ते ज्यामने पर तु Amen अलफा पाटिकल्स ट्राइक करके वापेस आगे अब वो थॉम्सन की जोन की थी कहानी थी कि पूरी तरह से पॉस्टिव चार्ज पड़ा हुआ है और स्प्रेड हुआ है पूरे तरह स्प्रेड किया गया है हुआ है उस पर एलेक्ट्रों पड़ू है हाँ लेक्रिकल पॉस्टिव चार्ज पड़ा हुआ है जिसमें पॉस्टिव चार्ज होगा तभी अल्फा पाटिकल्स पॉस्टिव चार्ज है जब वो आएंगे आएंगे इसके नजदीक आएंग तो डिफ्लेक्शन होगी और जैसे ब्लू कादर है यह स्ट्राइक हिया और वापिस चला गया स्ट्राइक करके वापिस दागये समय कोई हैवी मास चार्ज पाटिकल पड़ा है जिसका स्ट्राइक करके वाफिस को बेज रहें इन क्या बोला नुकलेस इन स्कैर्टरिंग एक्स्पेरिमेंट के बेसिसज पर ही रदर्फार्ट का न्युक्लिर मॉडल आटम आया जि तब तक के लिए मैं अजास्ट दीजिए थैंकिए गुडबाई टेक केर